दोस्तों, इस वीडियो में LNMU degree part two के वैसे स्टूडेंट्स जिनका सब्सिडरी पेपर ज्योग्राफी है तो उन सभी के लिए उनके एग्जाम हेतु पार्ट वाइज वीडियो के माध्यम से मैं लगभग साढ़े तीन सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर बताने वाला हूं, जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे। फिलहाल इस वीडियो में मैं लगभग 20 प्रश्नों का उत्तर बताने जा रहा हूं, तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके जरूर रखिएगा, ताकि अप टू डेट आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन के ऊपर दिख पा रहा होगा, सदाबहार किस्म के वन कहाँ पाए जाते हैं? तो चार ऑप्शंस है जिसमें इसका आंसर जो होगा वो ख होगा, भूमध्य रेखीय क्षेत्र में। तो ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा। मैं केवल आंसर बताते चलता हूँ ताकि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप लोगों को बता पाऊँ। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित जंगलों में से कौन सा जंगल पृथ्वी ग्रह के फेफड़ों के रूप में जाना जाता है? तो पृथ्वी ग्रह के फेफड़ों के रूप में जो जाना जाता है वो अमेजन वर्षावन, अमेजन वर्षावन। तो इसका आंसर ख हो जाएगा। फिर आगे देख सकते हैं, तीसरा जो क्वेश्चन है, भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत है। तो आप सभी को पता पता होगा, भारत की उत्तरी सीमा पे मतलब उत्तर में हिमालय है, तो उत्तर में नेपाल आता है और हिमालय नेपाल में ही है। तो यहाँ पे हो जाएगा भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत जो है वो हिमालय है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नंदा देवी स्थित है, तो नंदा देवी जो स्थित है इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर ख ही होगा, उत्तराखंड में स्थित है, तो ख इसका करेक्ट आंसर होगा। पांचवा क्वेश्चन है, बद्रीनाथ अवस्थित है। तो बद्रीनाथ जो अवस्थित है आप लोगों को पता होगा, बद्रीनाथ जो है कुमाऊं हिमालय में अवस्थित है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर क होगा। फिर आगे आप देख सकते हैं, छठा क्वेश्चन है, भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो सर्वोच्च पर्वत श्रेणी जो है वो आपका भारत की पूछा गया, तो भारत की है गाडविन आस्टिन जो है वो भारत की है। तो भारत की सर्वोच्च जो है पर्वत श्रेणी ये गाडविन आस्टिन है, और एवरेस्ट जो देख रहे हैं ये नेपाल की है। तो इस तरह से आप लोग याद रखेंगे। उसके बाद आगे देखते हैं, सातवां प्रश्न आप देख सकते हैं, उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है, तो उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर आप लोगों को पता होना चाहिए, ये आपका नंदा देवी ही है। तो ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे आप आठवां प्रश्न देख सकते हैं, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी जो है वो अरावली है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा। नौवां क्वेश्चन है, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो ये जो है सिक्किम में स्थित है। ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? जोजिला दर्रा जो है ये आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर आप ग्यारह नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, सुप्रसिद्ध कैलाश मानसरोवर यात्रा गुजरती है। तो सुप्रसिद्ध कैलाश मानसरोवर यात्रा जो गुजरती है वो लिपुलेख से गुजरती है, तो लिपु लिपुलेख दर्रे से गुजरती है।
बारह नंबर क्वेश्चन है, खैबर का दर्रा कहाँ है? तो खैबर का दर्रा जो है ये आपका पाकिस्तान में है, तो ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है? तो पूछा गया है कौन सी नदी का उद्गम जो है वो भारत, मतलब भारत से ये नहीं निकलती है। देखिए कावेरी तो भारत से ही निकलती है, नर्मदा भी और गंगा भी, लेकिन ब्रह्मपुत्र जो है ये इसका उद्गम आपका भारत से नहीं है, ये शायद भूटान से है। तो इस तरह से आप लोग याद रखेंगे। फिर आगे देखते हैं, ये आप देख सकते हैं चौदह नंबर प्रश्न, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो तिब्बत में पूछा जा रहा है मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत जो है वो स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जो है किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र, इनमें से सभी हो जाएगा। तिब्बत में जो है मानसरोवर झील के पास जो है सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र तीनों नदी का जो है उद्गम स्रोत स्थित है। तो ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सी नदी हिमालय के परे की नदी है? तो हिमालय के परे की जो नदी है ये आपका सतलज है। ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी जो है, दक्षिण भारत की नदियों में पूछा गया है, तो इसमें सबसे लंबी नदी आपका गोदावरी ही है, गोदावरी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क। सत्रह नंबर प्रश्न है, कावेरी नदी का उद्गम स्रोत है, तो कावेरी नदी का उद्गम स्रोत जो है ये ब्रह्मगिरी पहाड़ियाँ है, ऑप्शन नंबर क इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैसे आप लोगों को ए बी सी डी करके ऑप्शन दिया जाएगा, यहाँ पे क ख ग घ है, तो जैसे ही रहे आपको O M R sheet provide करवाया जाएगा, उसमें आपको जो है करेक्ट आंसर फिलअप कर देना है। कावेरी नदी गिरती है, मतलब कावेरी नदी जो है कहाँ जाके गिरती है, तो ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ऑप्शन नंबर क इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बंगाल की खाड़ी में। उसके बाद आगे है, कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य है? तो कावेरी नदी जल विवाद जो है ये मुख्यतः आपका कर्नाटक और तमिलनाडु के मध्य में जो है स्थित है। तो कर्नाटक तथा तमिलनाडु के मध्य जो है ये कावेरी नदी जल विवाद जो है ये अभी फ़िलहाल है। फिर बीस नंबर क्वेश्चन है, दामोदर नदी निकलती है, जो कि अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का। तो दामोदर नदी जो निकलती है ये आपका छोटा नागपुर नागपुर पठार से निकलती है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ख। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको इसी प्रकार की वीडियो अप टू डेट चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ में वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में आगे आने वाले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय Bharat. Thank you, thank you so much.